आज हम आपके सामने शेयर कर रहे हैं alookikachori. perfect मेज़रमेंट के साथ, कुछ tips और ट्रिक्स के साथ आज हम इसे बनाएँगे। देखिए फ्रेंड, कितनी बढ़िया फूली फूली ये हमारी कचौड़ी बनी हुई है और बिल्कुल खस्ता और कुरकुरी ये बनी रहेंगी, बिल्कुल भी ये सॉफ्ट नहीं होंगी।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं अमिता और amitamodiskitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
इसके लिए हमने एक कढ़ाई ली हुई है, उसमें कुछ खड़े मसाले हम भून लेंगे। यह है एक टेबल स्पून जीरा, एक टेबल स्पून सौंफ, एक टेबल स्पून खड़े धने, आठ से दस काली मिर्च, एक इंच का टुकड़ा किसा हुआ अदरक, दो कटी हुई हरी मिर्च और साथ में मिला देंगे ये कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सारी चीज़ों को मिला के हम इसमें अच्छे से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हमें भूनना है और जाएगा ये साथ में दालचीनी। ये जो खड़े मसाले हम भूनते हैं, इसका फ्लेवर, इसका अरोमा ही अलग आता है रेसिपी में, एकदम बहुत बढ़िया खुशबू इसकी आती है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने लगा है। इसको हम थोड़ा सा और भूनेंगे अभी मीडियम फ्लेम पे। देखिए अब ये हमारा मसाला अच्छे से सिक गया है ये, और अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको हम ठंडा करेंगे दो मिनट के लिए। गरम गरम मसाला हम मिक्सी में नहीं पीसेंगे। बनके ये तैयार हो गया है मसाला। अब एक मिक्सी ग्राइंडर में सारे मसाले को डाल के हम पीस लेंगे और रफ भी पीसना है हमें इसे, एकदम बारीक नहीं पीसेंगे हम इसको, बारीक पाउडर हमें इसका नहीं बनाना है। और ये मसाला भी हमारा बनके हो गया है तैयार। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो एक कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून तेल डाल दिया है और उसमें डाल देंगे हम दो कटी हुई प्याज और इसको भी ब्राउन होने तक तलेंगे। इस तरीके से लगातार इसे चलाते रहेंगे। साथ में जाएगी इसकी चार से पाँच कली कटी हुई लहसुन की और इसको भी हम अच्छे से प्याज के साथ भून लेंगे। और जो मसाला हमने मिक्सी में पीसा था दरदरा, उसको भी इसमें हम दो टेबल स्पून मिला देंगे। और मसा-, मसाला मिला देने के बाद आप देखना फ्रेंड, इतनी बढ़िया इसकी खुशबू आती है ना, बिल्कुल एकदम बहुत ही बढ़िया। और इसमें मिला देंगे साथ में ये दो टेबल स्पून बेसन, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसको मिलाने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और ज-, साथ में जाएगा ये स्वाद अनुसार नमक। और ये मैंने तीन आलूओं को उबाल लिया था और उनको कर दिया था मैश, तो वो आलू भी हम इसमें मिला देंगे। बिल्कुल जो आज आलू की कचौड़ियाँ बनती हैं ना, बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती हैं फ्रेंड, उसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगता। और ये देखिए आलू की स्टफिंग भी हमारी बन के हो गई है तैयार और इसको हम ठंडा कर लेंगे।
जो कचौड़ियाँ हम बनाएँगे ना, उसमें आलू की जो स्टफिंग भरेंगे, ठंडा करके ही भरेंगे। गरम गरम स्टफिंग हम कभी नहीं भरेंगे, नहीं तो पहले तो कचौड़ियाँ फूलेंगी, बाद में वो सॉफ्ट हो जाएँगी। और ये लिया है मैंने दो कप मैदा, ये 120 ग्राम का एक कप है, मतलब टोटल मैदा हमारी हो गई है 240 ग्राम। और इसमें मिला देंगे हम स्वाद अनुसार नमक और साथ में मिलाएँगे ये आधा टेबल स्पून अजवाइन। थोड़ा सा हाथ से हम इसको क्रश कर लेंगे, फिर इसमें हम मिलाएँगे, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। और साथ में जाएगा ये आधा कप मौन के लिए तेल। इसमें घी का मौन भी हम दे सकते हैं, लेकिन आज मैंने तेल का मौन दिया है। मौन डालने से जो हमारी कचौड़ी बनेगी बहुत ही खस्ता बनेगी। इसको थोड़ा सा मुट्ठी में लेके हम चेक कर लेंगे कि perfect मौन है कि नहीं। अगर मुझे कम लगेगा थोड़ा सा तो इसमें हम और तेल मिला देंगे। और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका एक नरम डो तैयार कर लेंगे। जो आटा तैयार करेंगे ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ज़्यादा कड़क होना चाहिए। और इसको सेट करके हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। और दूसरी साइड देखिए हमारा तेल भी अच्छे से हो गया है गरम। एक छोटी सी लोई डाल के हम इसमें देख लेंगे। हाँ, ये बिल्कुल perfect हो गया है। बस अब नींबू की साइज़ की लोई हमने ये ले ली है और इसमें फिल कर देंगे आलू का मसाला। और जैसे मोदक बनाते हैं ना अपन, प्लेट दे के छोटा थोड़े थोड़ा सा ऐसे करके गोल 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 करके इस तरीके से, ये देखिए आप देख सकते हैं कैसे मैं गोल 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 ये कर रही हूँ। और इस तरीके से जो लोई ऊपर बचेगी उसको अंदर ही हम प्रेस कर देंगे। और ये बन गई हमारी कचौड़ी। इसको देखिए हाथों से अंदर की साइड हमें प्रेस करना है, कटोरी के शेप हमें देना है। ये देखिए दूसरी लोई में मैं आपको करके बता देती हूँ। ये कटोरी का शेप मैंने इस तरीके से ये दे दिया है इसमें, और इसमें फिल कर देंगे हम आलू का मसाला। ये जाएगा हमारे इसमें आलू का मसाला। और बिल्कुल मोदक जैसे ही इसमें एक प्लेट दो प्लेट ऐसी छोटी छोटी सी प्लेट दे के हम इसको कवर कर देंगे इससे। और देखिए लगातार इसे घुमाते रहेंगे घुमाते रहेंगे और जो इसका ऊपर का भाग होगा उसे हम अलग कर देंगे। आप चाहें तो इसी में इसको दबा के भी इसको फिल कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें इसको दबा दिया। अब इसको लगातार हम चलाते रहेंगे और इसको हम कटोरी का शेप एक दे देंगे। ये जो कटोरी का शेप हम देते हैं ना, इसी से हमारी कचौड़ियाँ फूली फूली बनती हैं। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने ये कचौड़ी को बनाया है अपनी। इस तरीके से हाथ से थोड़ा सा हम प्रेस कर देंगे। सारी कचौड़ियों को इसी प्रकार से हम बना लेंगे। दूसरी साइड हमारा तेल बिल्कुल perfect गर्म हो गया है। इसमें हम अपनी कचौड़ियों को तलेंगे। एक एक करके सारी कचौड़ियाँ हम डाल देंगे। और हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें अपनी गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है। तेज़ फ्लेम पे हम इसे नहीं तलेंगे, नहीं तो ये पहले तो बिल्कुल फूल जाएँगी, बाद में एकदम सॉफ्ट हो जाएँगी, मुलायम हो जाएँगी, तो खाने में वो मज़ा नहीं आएगा। थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत होती है कचौड़ी तलने के लिए, थोड़ा सा समय लग जाता है, लेकिन जब रिज़ल्ट आता है तो बिल्कुल perfect रिज़ल्ट इसका आता है।
देखिए, ये फूल के ऑटोमेटिक ऊपर आ गई हैं। अब इसे हम पलटा देंगे। एक एक करके हम सारी कचौड़ियों को पलटा देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें तलेंगे। ज़्यादा पलटाने की हमें इसे ज़रूरत नहीं होती है। देखिए, आप देख सकते हैं सारी कचौड़ियाँ कितनी बढ़िया एकदम फूली फूली बनी हुई और इसे हम लगातार तलते रहेंगे। और देखिए, कलर भी चेंज हो गया। इसको तलने में हमें आठ से दस मिनट का समय लग जाता है। इस तरीके से देखिए आप कितनी बढ़िया एकदम फूली फूली हमारी कचौड़ियाँ ये बनी हुई हैं और अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड, मैं आपके सामने कुछ tips शेयर कर रही हूँ। जब भी हम कचौड़ी बनाएँगे तो उसका जो आटा होता है वो ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। नंबर सेकंड कि जो आलू की फिलिंग होती है वो हमें गरम गरम नहीं भरना है कचौड़ियों में, वो थोड़ी सी ठंडी करके ही हमें भरना है। और यदि नंबर थ्री लंबे समय तक हमें स्टोर करके अपनी कचौड़ियों को रखना है तो इसे हम ठंडा करके ही स्टोर करेंगे। देखिए कितनी बढ़िया ये हमारी कचौड़ी बनी हुई है। साथ में मैंने इसमें बनाई हुई है खट्टी मीठी इमली की चटनी। इसकी भी मैंने रेसिपी अपलोड की हुई है अपने चैनल पर। देखिए फ्रेंड, कितनी बढ़िया ये चटनी बनी हुई है। और फ्रेंड, यदि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपने यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, take care, bye bye.